नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel Johar Jharkhand study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी जानते हो कि झारखंड के सिविल कोर्टों में बहाली आई हुई है, सभी ज़िलों से बहाली आई हुई है। और दोस्तों छात्रों को ये जानना है कि किस प्रकार इस फॉर्म को भरा जाए, कुछ लोगों को परेशानी हो रही है, तो इस वीडियो में मैं पूरा फॉर्म को भर के दिखाने वाला हूँ। दोस्तों इस फॉर्म को भरने के लिए कौन कौन सी सावधानियाँ आपको बरतनी चाहिए पूरा डिटेल बताते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। देखिए दोस्तों दोस्तों आप जिस ज़िले का भी फॉर्म भरना चाहते हैं उस ज़िले की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे तो ये नोटिस आपको मिल जाएगा। यहाँ फ़िलहाल मैं रांची की जो व्यवहार न्यायालय है सिविल कोर्ट, यहाँ के बारे में बताने जा रहा हूँ कि आप किस प्रकार भर सकते हो। यहाँ पर मैं जो बताऊँगा इसी प्रकार आपको अपने ज़िले का भरना है, सेम टू सेम पूरा डिटेल बताते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो ये देखिए व्यवहार न्यायालय रांची की तरफ से जो बहाली आई है, आदेश पालक माली, आ, नीचे देखिए आदेश पालक चालक, फिर हो गया नीचे आदेश पालक चालक रात्रि प्रहरी करके, इसी प्रकार आपका बहालियाँ आई हुई है। और यहाँ पर सारे पोस्टों को दिया गया है, कैटेगरी वाइज बांटा गया है। ये नहीं सोचिएगा कि यहाँ पर जीरो है तो मेरा नहीं होगा, होगा, आप भर सकते हो जनरल में, ठीक है, जनरल में अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए, और यदि आपको कैटेगरी का फ़ायदा लेना है तो आपको अपना जाति सर्टिफिकेट बना के रख लेना है, ठीक है। तो ये रांची वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको वेतन जो मिलेगा अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपया, ये आपका वेतन मान है लेवल वन का, और लेवल वन है। और यहाँ पर देख सकते हैं योग्यता दसवीं पास होना अनिवार्य है, स्क्रीनिंग टेस्ट एवं साक्षात्कार होगा, यानी आपका मेडिकल फिटनेस चेक किया जाएगा और आपको साक्षात्कार लिया जाएगा, इंटरव्यू लिया जाएगा, ठीक है। किसी के पास कोई अनुभव है तो उसको ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाएगा, या आरक्षी या पहले काम किए हैं गृह विभाग आरक्षी या सब में कभी काम किए हैं पहले, आपके पास आ, है आपके पास अनुभव तो आपको प्राथमिकता दिया जाएगा। ये कुछ लिखा हुआ है सारा कैटेगरी का। देखिए आप पदनाम जो है आपको फॉर्म भर के जो जो चीज़ मांगा जा रहा है वो सब चीज़ डाल के, सारा सर्टिफिकेट को जेरोक्स डाल के और स्वाभिप्रमाणित करके भेजना है, और आपका उसमें फिर आपका इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, तब आपको जाना है। तो देखिए मैं डायरेक्टली फॉर्म को भर के दिखा रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पर कुछ रखते हो, उम्मीदवार को भारत का नागरिक होना चाहिए, मानसिक एवं शारीरिक रूप से रूप से स्वस्थ होना चाहिए, चरित्र अच्छा होना चाहिए, ठीक है। आपको यदि कैटेगरी का फ़ायदा लेना है तो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए झारखंड से बना हुआ, सरकारी नियमानुसार पद आरक्षित है, महिला दिव्यांग खेलकूद कोटा, ये सब जो आरक्षित है वो कुछ लिखा गया है। देखिए दोस्तों अधिकतम उम्र की जो सीमा है, है पैंतीस साल है जनरल के लिए और न्यूनतम अठारह साल है। और अधिकतम उम्र की सीमा पिछड़ी वर्ग के लिए है आपका सैंतीस साल और महिलाओं के लिए अड़तीस वर्ष है। और अनुसूचित जाति और जनजाति में जो लोग आते हैं उनका अधिकतम उम्र का सीमा चालीस होना चाहिए, ठीक है। ये सब सारा कुछ होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं वो आपको मैं दिखा दूँ, यहाँ क्या लिखा हुआ है। उम्मीदवार अपना स्व हस्तलिखित आवेदन पत्र, प्रवेश पत्र देवनागरी लिपि में न्याययुक्त व्यवहार न्यायालय रांची को संबोधित करते हुए कार्यालय में दिनांक दो तीन दो हज़ार तेईस के अंदर आपको स्पीड पोस्ट या हाथों हाथ भी आप दे सकते हो, साढ़े दस से शाम पाँच बजे तक दे सकते हो। ये कुछ लिखा हुआ है। आपका अपना ज़िला में जिस टाइम जब तक मांगा गया है तब तक आपको भेज देना है, ठीक है। देखिए आप जब अप्लाई करोगे तो उसमें क्या है, आवेदक आवेदन पत्र के साथ तीन अतन, जो आप फॉर्म आवेदन पत्र के साथ तीन पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो संलग्न करेंगे, जिसमें आवेदन पत्र पर एक फ़ोटो सटेगा, फिर दूसरा प्रवेश पत्र पर सटा हुआ होना चाहिए, तीसरा अतिरिक्त होगा, यानी तीन फ़ोटो देना है। स्व पता लिखा लिफाफा, आपको एक लिफाफा में अपना आपका जो एड्रेस है वो लिखा हुआ होना चाहिए, जो कि 25 इंटू ग्यारह सेंटीमीटर का प्रवेश पत्र निर्गत करना है। तो यानी आपको दो लिफाफा लेना है, एक लिफाफा में आपका आपका अपना पता हुआ लिखा होना चाहिए, जो कि 25 इंटू इलेवन सेंटीमीटर का होगा। ये आपका पता लिखा हुआ आपको एक लिफाफा उसमें डालना है, जिसमें आपको चालीस रुपया का एक डाक टिकट सटा हुआ होना चाहिए। ये इसलिए मांगा जा रहा है क्योंकि उसी लिफाफा में आपका एडमिट कार्ड डाल के वहाँ से भेज दिया जाएगा। लिफाफा भेजना है, एक आपका जो लिफाफा रहेगा उसके अंदर और एक लिफाफा भेजना है जिसमें आपका अपना एड्रेस लिखा हुआ होना चाहिए। दोस्तों और एक इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें, उम्मीदवार एक आवेदन पर पत्र पर केवल एक ही पद के लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी आपको एक आवेदन पत्र भेजे हैं तो उसमें एक ही पद के लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी और भी आवेदन पत्र भेज सकते हो तो उसमें अलग-अलग पद के लिए अलग-अलग आवेदन पत्र आपको देना होगा। ये कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। अब मैं आपको ये जो फॉर्म कैसे भरना है, आवेदन पत्र का प्रारूप मैं आपको दिखाता हूँ। ये है आपका आवेदन, ये देखिए ये है आपका आवेदन पत्र का प्रारूप, ऐसा रहेगा। इसको आप प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा और इसको भर के भेजिएगा। देखिए विज्ञापन संख्या यहाँ पर आपको डालना है। विज्ञापन संख्या जब आप फॉर्म भरोगे आपका जो एडवर्टीजमेंट नंबर है उसमें सबसे ऊपर में लिखा हुआ है, ये है आपका विज्ञापन संख्या, ठीक है। यहाँ पर लिख देना है, ये है आपका विज्ञापन संख्या। देखिए यहाँ पर आपको जो विज्ञापन संख्या आपका है वो दे देना है, ठीक है। ये आपका विज्ञापन संख्या है। राजपत्रित पदाधिकारी द्वारा अभिप्रमाणित पासपोर्ट आकार का फोटो चिपकाएं। यहाँ आपको आपका फ़ोटो चिपकाना है जो कि आपका गजेटेड ऑफिसर द्वारा आ, साइन किया हुआ होना चाहिए। गजेटेड ऑफिसर द्वारा साइन किया हुआ यहाँ पर फ़ोटो चिपकाना है आपका अपना फ़ोटो। पदनाम जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो वो आपको यहाँ दे देना है, ठीक है। लेखपाल या जो भी जिस चीज़ के लिए आप अप्लाई कर रहे हो वही यहाँ पर लिख देना है। आवेदक आवेदक का नाम आपको हिंदी में यहाँ लिखना है, फिर अंग्रेजी में यहाँ लिखना है, पिता का नाम लिखना है, जन्मतिथि आपका स्व अभिप्रमाणित प्रति, ठीक है, प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित प्रति संलग्न करें, ठीक है। यानी आपको जब भरोगे फॉर्म तो उसमें जो जो एडमिट कार्ड ये सब मांगा जाएगा।
तीसरा नंबर में आपको अपना जन्म तिथि देना है। प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित प्रति संलग्न करें, यानी आपका जन्म प्रमाण पत्र का जो आपका है मैट्रिक में जो सर्टिफिकेट में मैट्रिक में आपका जन्म तिथि अंक, अंकित है तो वो आपको इसके साथ अटैच करना है। दिनांक इतना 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 को आवेदक जितना आपको एज निकाल लीजिएगा, जो एज हुआ है वो दीजिएगा। अस्थायी पता आपका जो है, अस्थायी पता आपका जो भी है पूरा दे देना है। ग्राम, पोस्ट, जिला, थाना सारा कुछ, और पिन कोड भी दीजिएगा। पत्रता पत्राचार का पता अगर आप ये दोनों सेम ही दीजिएगा, ठीक है। ये दोनों यहाँ भी सेम दीजिएगा, यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं है। मोबाइल नंबर यदि हो तो आप अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी अपना यहाँ इंडियन है, भारतीय हैं, यहाँ लिख दीजिएगा भारतीय। यहाँ पर आपको पूरा फॉर्म भरना है। यहाँ पर परीक्षा उत्तीर्ण, मैट्रिक, इंटर, स्नातक, अन्य कोई कोई है तो आपको उसको संलग्न करना है। पूरा यहाँ डिटेल भरिएगा, किस श्रेणी में पास है, यहाँ कितना प्रतिशत है, किस श्रेणी से पास है, उत्तीर्ण होने का वर्ष यहाँ पर है, उसको भर के भेजना है। आगे देखिए, विशेष योग्यता यदि कोई हो तो प्रमाण पत्र, अगर कोई विशेष योग्यता है तो क्या अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर के सदस्य हैं तो यहाँ पर अगर ये सब कैटेगरी कैटेगरी में आते हो तो संलग्न करें, मतलब आपको उसका जेरोक्स स्व अभिप्रमाणित करके देना है। जो आप भरोगे तो उसके साथ सामान्य जन जनजाति के हैं, सामान्य कास्ट में आते हैं तो आपको टिक लगाना है। जिस जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो उसी को आ, साइन लगाना है। जैसे कि मान लेते तीसरा नंबर में आप बिलोंग करते हो तो यहाँ पर आप साइन मार दीजिए, ठीक है। आगे देखिए, लिंग आप किस आ, मेल है कि फीमेल है, निःशक्त हैं नहीं, तो यहाँ पर क्या लिखना है, क्या निःशक्त हैं तो हाँ में टिक करना है, अगर हैं तो, और नहीं है तो नहीं में टिक करना है। क्या वर्तमान में किसी सरकारी संस्थान में कार्यरत हैं, हाँ तो हाँ में मारिएगा, ना तो ना में मारिएगा, ठीक है। अगर देखिए विभाग संस्थान का नाम अगर है तो दीजिएगा, धारित पद का नाम कब से है, अगर है तो, अगर कहीं पर काम कर रहे हैं तो ये देना है, बाकी बात कोई नहीं है। फिर देखिए यहाँ पर घोषणा पत्र, यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है, मेरे द्वारा जो भी चीज़ यहाँ दिया गया है सारी सूचनाएं सही हैं, अगर कुछ भी ऐसा गलत पाया जाता है तो हमारी जो है इसमें बहाली रद्द कर दी जाएगी, यही लिखा हुआ है। गांव, ठीक है, सबसे पहले आपका नाम देना है, पिता का नाम देना है, पत्राचार का पता, आपका जो पता है, ग्राम, पोस्ट, थाना, जिला, सारा कुछ देना है। साक्षात्कार का स्थान एवं केंद्र ये आपको नहीं देना है, कार्यालय द्वारा भरा जाएगा। साक्षात्कार का तिथि ये भी कार्यालय द्वारा भरा जाएगा, ठीक है। दिनांक देना है और कुछ नहीं देना है। तो ये ये कुछ आपको करना है। इम्पोर्टेंट चीज़ जो लिखी हुई है दोस्तों, उम्मीदवार अपना स्वहस्तलिखित आवेदन पत्र एवं प्रवेश पत्र देवनागरी लिपि में न्यायुक्त व्यवहार न्यायालय रांची को संबोधित करते हुए विहित प्रारूप अधो हस्ताक्षरी के कार्यालय में दिनांक दो तीन दो हज़ार तेईस के अंदर स्वयं या निबंधित डाक स्पीड पोस्ट द्वारा कार्य दिवस को प्रातः साढ़े दस बजे से लेकर पाँच बजे तक जमा कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या लिखा है, दो तीन दो हज़ार तेईस के अंदर तक स्वयं या, यानी खुद या निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट द्वारा कार्य दिवस को, यानी आप खुद से जाके जमा कर सकते हो। आपका लिफाफा जिसमें सारा कुछ आवेदन पत्र आप खुद से जमा कर सकते हो या स्पीड पोस्ट या डाक के माध्यम से आप आ, कर सकते हो। ये कुछ लिखा हुआ है। अब देखिए।